नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आपको स्वागत है आज मैं आपको करी की सब जीवना की दिखाऊंगे इसके लिए मैंने लिया है 500 ग्राम करी जिसको मैंने एक करी को आठ टुकड़ों में काट लिया है इसके लिए मैंने मसाला लिया है एक छोटी चमच सोप, एक चोथाई चमच कलुंजी, आदा चमच नमक, एक चमच धनिया पाउडर, एक चमच लाल मिर्च पाउडर, आदा कटोरी चिननी लिया है, आदा चमच हल्दी पाउडर लिया है, अब मैं आपको करी की सब जिमनाग दिखाऊंगे लेकिए सबसे पहले हम गय सोन कर दिया है इसके उपर हम कड़ाई रखती है हमारी कड़ाई गरम होने तक हम ओयल डाल लेंगे एक बड़ा चम्मच ओयल डाल देंगे यह हमारा वेल गरम उर्चु का इसके इंदर हम सोप डालेंगे इसके बाद कवलोजी डाल देंगे अब कटी हुई कोईरी डाल देंगे अब उसको अप्टी से बिला लेंगे आपको मह बता देती हूँ करी को हम सबस्ते पहले ख्राई करेंगे पाद से 7 मिनट तक तक देखें आप देश सकते हैं हमारी करी राई हो चुकी है अब इसके अंदर हम मसाला डाल देंगे सबसी पहले डालेंगे हल्दी पाउडर लाली मिल्स पाउडर नमक आपको डालना है सवाद अनुसार दन्या पाउडर अब इसको अच्छी से मिक्स करेंगे देखें लगबग हम एक मिनट तक हमारा मसाला पका लिया है अब इसके अंदर हम आदा गिलास पानी डाल देंगे देखें आपको में बता देते हूं करी की सब्जी के अंदर लसन नहीं डाल जाता है क्यों लसन डालने से सब्जी का टेस्ट अलगी हो जाता है देखें हमारी सब्जी पकर तयार हो गई है अब इसके अंदर हम चिन्नी डाल देंगे इसको अची से मिक्स कर देंगे चिन्नी को हम पकाएंगे लगबग एक से दो मिनट तक पकाएंगे देखें आप देख सकते हैं हमारी सब्जी बहुत ही चेस्टी बनी है हमारी सब्जी पसंद आये तो हमारे चैनल को जुरू सब्क्राइब करें लाइक रेसे पर देखेंगे